इस फैन को लगाने के बाद सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि बिजली का विल बहुत कम आएगा और यही इसका सबसे बड़ा नुकसान भी है बिकॉज इजी टाइम्स क्रेट्स वीक में और यह आपको एकदम आलसी बना के रख देगा क्योंकि इस सुपर स्मार्ट पंके को चलाने के लिए रिमोट की भी जरुरत नहीं है सबसे पहले तीन इंपोर्टेंट स्टेप्स स्टेप वन स्मार्ट फैन लगाने के लिए आपको रेगुलेटर बाइपास करने पड़ेंगे जो की सिंपल प्रोसेस है आपको वायर काटने होते हैं और आपका कोई भी इलेक्टिशन आरामसी इसको कर देगा मैंने तो पूरा ही बाहर निकाल लिया है और मुझे पता है कि ये अगले 10 साल भी मेरे कुछ काम नहीं आने वाला है फिर भी मैं इसको फेकने वाला नहीं हूँ पड़ा रहेगा घर में किसी पूराने डब्बे में स्टेप 2 स्मार्ट फेन के सभी फीचर्स को यूज करने के लिए आपके घर पे होना थी है एक वाइफाई कनेक्शन इंटरनेट कनेक्शन और स्टेप 3 है पंखे के बार में सब कुछ जानने के लिए मेरी ये वीडियो पूरी देखो वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए चलिए अन्बॉक्सिंग करते हैं तो यहाँ पर इस बड़े से Amazon के डबे में दो पंखे निकले और ऐसा नहीं है एक के साथ एक फ्री आपको मिले दूसरा भी मैंने खरीदा है जिसका रिव्यू भी आएगा जल्दी और यह है मेरे पास Studio Smart Plus का बॉक्स ब्लैक कलर का बॉक्स है यहाँ पर और दूसरा अला पं ग्रे ब्ल्यू यह अर्थ ब्राउन वाइट शायद और यहाँ पर 8500 रुपीस प्राइज लिखे मगर इतना मेंगा नहीं आपको 5500 रुपे के आसपास ऑनलाइन मिल जाता है आपको जो है लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा जहां से आप इसको चेक कर सकते हो औ और इसी में एक और सेम आता है नौन स्मार्ट फैन सेम डिजाइन आती है बस उसमें यह वाइफाई वगरा नहीं रहता है और मगर इतना मेंगा ले रहे हो तो वाइफाई वाला ही लेना चाहिए हमको और यहाँ पर देखिए वाइफाई दिया है ब्लूटूत लिखा है ए यह जो है पंगडी वाला बॉक्स है और एक और बॉक्स है जिसमें सब माल मेट्रियल होगा तो कितने बॉक्स मैंने खोल दी आज तो इसको भी ओपन कर लेते है और यहाँ पर यूजर मैनुल और वारंटी कार्ड है यह तीन साल की वारंटी मिलती है जो की काफी बढ़िया बात है और यहाँ पर इसका एक कोई उपर का टुकड़ा होगा प्लास्टिक का यह दूसरा टुकड़ा है प्लास्टिक का यहाँ पर रॉड रखी है और रॉड की क्वालिटी काफी हेवी क्वालिटी की रॉड है यह एक और कोई प्लास्टिक का टुकड़ा है यहाँ पर screw अगेरा बहुत कुछ है छोटे मोटे सब कुछ लगाना कैसे है user manual में लिखा होता है वहाँ से हम लोग लगा सकते है आसानी से और ये देखिए color इसका earth brown है 5 star rating है इसकी power saving 35 watt maximum power लेता है और made in India है सबसे बड़िया बात और BLDC motor तो इसके अंदर है ही और ये इसकी पंखड़ी आप लोग देख सकते हो तो पंखड़ी का color यहाँ पर dark brown और ये जो wooden इसमें finish आपको मिलता है design वैसा है तो एकदम dark है थोड़ा black जैसा ही लगते है दूर से देखते है तो हम लोग और white color के पंख़ए हमें installation कर रहे हम लोग और easily installation कर दिया user manual देख देख के और अब इसका tape भी निकाल देता हूँ तो दोनों पंख़े मैंने install कर दी और काफी कमाल के लग रहे है यहाँ पर light हो गिरा तो अब इनको जो है हमें wifi से connect करना होगा उसके लिए आपको जो है Atomberg के server से connected रहोगे पंखे भी Atomberg के server से connected रहेंगे और आप अपने phone से इनको जो है use कर सकते हो जैसे यहाँ पर मैं देखिए LED on off कर रहा हूँ phone से यहाँ पर boost mode वगेरा कर रहा हूँ तो यह देखिए आराम से 3 पे speed मैंने कर दिये 5 पे कर दिये यहाँ पर भी आपको voice का मिलता है option मगर Alexa Google Assistant का भी option है जो कि आगे मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर app के अंदर सारे analytics भी आपको मिलता है जैसे देखिए कितनी बिजली वगेरा इसने बचा ही है consumption वगेरा आपको बताएगा सारे पंखों का और क्योंकि इसके अंदर नए जमानी की जो BLDC motor होती है brushless DC motor वो यूज की गई है तो काफी ज़्यादा energy efficient होती है और एक पंखा company claim करती है एक साल में पंदरा सो रुपे बजाता है मगर यह minimum जो हजार रुपे तो बचा ही लेगा और क्योंकि मैं पिछले 2-3 साल से Atomber का fan यूज कर रहा हूँ तो मुझे पता है यहाँ पर electricity save तो होती है और यहाँ पर आप consumption देख सकते हो power का first speed पे सिर्फ 3 watt ये यूज करता है और maximum 6 speed आपको मिलती है 6th speed पे 38 watt है और यहाँ पर आपको timer का भी option मिल जाता है 1 hour से लेके 6 hour तक कि आप time लगा सकते हो पंखा बंद हो जाएगा और sleep mode में मिलता है मतलब की 4 गंटे का ये mode होता है मतलब हर 2 गंटे बाद 1 speed कम हो जाएगी पंखे की जो की power saving में भी help करता है और यहाँ पर remote में भी सारे option आपको मिल जाते है और क्योंकि ये पंखा internet का use कर catomber के server से connected है तो आप चाहे दुनिया में कही पे भी हो अगर आपके phone में internet है for example अभी मैं Dubai में हूँ और यहाँ से भी मैं इस पंखे को operate कर सकता हूँ वहाँ पर India में पंखा on off होगा तो ये काफी बढ़िया चीज होती है जो भी smart devices होते है IoT enabled devices उनमें ये चीज काफी बढ़िया होती है जो ट्राइ करेंगे Alexa fan 2 speed 3 और ये देखिए on हो गया speed 3 सीधा और इन दोनों fan का एक group बना के साथ में भी उस कर सकते हो for example ये देखिए Alexa both fan on Alexa both fan off Alexa fan 1 LED on Alexa fan 1 light off तो भाई ये जो feature है ना काफी ज्यादा कमाल का लगता है काफी बढ़िया impression पढ़ता है अगर घर पे कोई महमान भी आता है और उनको जब पता जलता है कि आवाद से ये पंके on off होते है कमांड फुरा लेते तो एकदम ही चौक जाते वो उनका expression काफी गजब का होता है और छोटे बच्चे या फिर जो बुजुर्ग लोग होते है जिनको technology इतनी जिनोंने अभी तक देखी नहीं है बहुत थोड़ा ज्यादा time लगता है पंके को गंदे होने में और बहुत आसानी से clean हो जाता है तो ये काफी बढ़िया लगा मेरे को और color की बात करें तो ये brown और जो wooden finish है सबसे best है दूसरे color options भी available है मगर ये मेरे को सबसे best लगा और जितने टाइम से मैं यूज कर रहा हूं अभी तक कोई भी issue मैंने face नहीं किया है मगर Atomberg की जो technician है वो घर पे ठीक करके जाते है अगर कुछ भी problem होती है तो मतलब on site जो है service in की रहती है तो इस वीडियो में बस इतना ही आपको सब कुछ मैंने इस पंखे के बारे में most of बताई दिया है फिर भी अगर आपको बंद में कोई question वगिरा हो तो नीचे comment जरूर से कर दीजिएगा अगर आपको ये पंखा बाय करना है तो इसकी link आपको वीडियो के description में मिल जाएगी वहाँ से आप इसके बार में चेक कर सकते हो color options भी देख सकते हो और इस वीडियो को like जरूर से कर दीजिएगा इस वीडियो को share भी कर दीजिएगा चैनल पे ने हो तो subscribe कर दीजिए साथ में bell icon दबा दीजिए दोस्तों मैं हूँ तरून ये है gadget masala जैसी कृष्णा